Hello friends, welcome to swing trade. Friends, आज की वीडियो में हम बात करेंगे डाबर एंटरप्राइजेस के बारे में। फ्रेंड्स, ये एक स्टॉक में काफ़ी करेक्शन चल रहा है, तो एफएमसीजी का स्टॉक है। ये स्टॉक में कौन सा लेवल पे हमें बाय करके चलना चाहिए और ये जो स्टॉक है हम लॉन्ग टर्म पोर्टफोलियो के लिए लेना चाहिए और कौन सा बाइंग रेंज होना चाहिए, अगर हम इसको swingtrade के लिए लेंगे तो कौन सा प्राइस पे हमें लेना चाहिए और टारगेट क्या रहना चाहिए, इसके बारे में हम बात करेंगे। फ्रेंड्स फ्रेंड्स ये वीडियो शुरू करने से पहले आप सबको एक बार जरूर रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अगर आप इस चैनल पर नया है चैनल को तो जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। उसके साथ में अगर आपके पोर्टफोलियो में कोई सा स्टॉक है तो आपका मन में कुछ सवाल है, स्टॉक को एक बार सेल करने से पहले जरूर ये वीडियो वगैरह देख लीजिए, ताकि आपको एक बढ़िया सा नॉलेज मिल सकता है कौन सा लेवल पे आपको प्रॉफिट बुकिंग करना चाहिए। तो उस लेवल तक जरूर इंतजार कीजिए। अभी Stock Market में जैसे करेक्शन चल रहा है तो अभी अभी करेक्शन में आप कोई भी स्टॉक सेल मत कीजिए। अभी वैसे ही अगर आपके पास में सरप्लस मनी नहीं है इन्वेस्टमेंट करने के लिए तो आप जरूर इंतजार कर सकते हैं, लेकिन इस टाइम पे आप कोई भी स्टॉक सेल मत कीजिए क्योंकि काफ़ी सारा स्टॉक अभी करेक्शन पे चल रहा है, ठीक है। तो अभी स्टॉक को जरूर होल्ड करके चलना चाहिए मेरे हिसाब से। जो भी स्टॉक है सेल करने से पहले एक बार उसका एनालिसिस जरूर देख लीजिए फ्रेंड्स, ठीक है। अगर आप न्यूली इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, ये काफ़ी सारा स्टॉक है जो कि बहुत बढ़िया चीप वैल्यूएशन पे मिल रहा है, वो सारे स्टॉक के ऊपर आपका नज़र रहना चाहिए। अगर आपके पास में Demat ACCOUNT नहीं है, इसके डिस्क्रिप्शन में लिंक भी दिया हुआ है, वहाँ से आप ZERODHA में Demat ACCOUNT ओपन कर सकते हैं, जो कि ओनली टू हंड्रेड रुपीज़ में आपका Demat ACCOUNT ओपन हो जाता है, जो कि आपके लिए डॉक्यूमेंट लगता है, पैन कार्ड लगता है, बैंक अकाउंट लगता है और उसके साथ में फोटो लगता है और उसके साथ में सिक्स मंथ्स का एक स्टेटमेंट लगता है। यही दे के आप अपना अकाउंट खोल सकते हैं, जो कि इजीली खोल सकता है एक दो दिन में। फ्रेंड्स, अगर आप एसआईपी मोड में इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, ये वीडियो जरूर देख लीजिए, आपके लिए बहुत एक बेहतरीन नॉलेज मिल सकता है। ये वीडियो अगर देखेंगे तो फाइव थाउजेंड रुपीज़ इन्वेस्टमेंट करके एसआईपी करके कैसे आप twenty eight crore rupees wealth creation कर सकते हैं, ठीक है। और इसमें भी और एक पैटर्न भी बताया हुआ है कैसे हम लमसम इन्वेस्टमेंट भी इसमें कर सकते हैं, वो वीडियो भी इसी के अंदर ही है। और यहाँ पे फाइव जो फाइव एक बेस्ट स्टॉक्स है वो सारे स्टॉक का लिस्ट है। और एक यहाँ पे ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़ को कैसे आप इन्वेस्टमेंट करेंगे उसके लिए भी वीडियो है, invest only twenty thousand rupees और आपका थर्टी सेवन लाख वेल्थ बन जाएगा और कितना साल के लिए इन्वेस्टमेंट करना है, ये वीडियो को जरूर आप देखेंगे तो आपको अच्छा सा नॉलेज मिल सकता है। यहाँ पे आपको फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ का इन्वेस्टमेंट करने का पोर्टफोलियो कौन सा कौन सा स्टॉक को लेके चलना है वो भी एक अब देख के एक अच्छा सा नॉलेज मिल सकता है। चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं। अभी जो बात करेंगे डाबर एंटरप्राइजेस के बारे में, फ्रेंड्स डाबर एक एफएमसीजी स्टॉक है, तो इस हिसाब से अगर हम देखेंगे तो इनका जो सेगमेंट है, पहले तो सेगमेंट इनका था, यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे देखिए डाबर पहले सेगमेंट था, यहाँ पे सिक्सटी परसेंटेज मार्केट शेयर जो है यहाँ पे चमन प्लस है, उसके बाद में इन हनी सेगमेंट फोर्टी परसेंट। तो अगर हम देखेंगे ये एक एफएमसीजी का स्टॉक है तो एक बेहतरीन एक मार्केट कैप है, वन लाख करोड़ मार्केट कैप है। तो इस हिसाब से अगर हम देखते हैं यहाँ पे प्रोडक्ट अगर एक बार जाके डाबर का देखते हैं, जो कि हम अपना घर में डेली यूज करते हैं, यहाँ पे देखिए हेयर ऑयल में आंवला है, वाटिका है, आलमंड है, तो यहाँ पे कोकोनट ऑयल भी है, यहाँ पे आलमंड शैम्पू है, वाटिका हेल्थ शैम्पू है, वाटिका ब्लैक साइन शैम्पू है, इसी सारे शैम्पू सेगमेंट है। यहाँ पे अगर आप जाएंगे तो यहाँ पे हेल्थ सप्लीमेंट में डाबर चमन प्लस है, डाबर हनी है, डाबर क्लोजअप है, डाबर का इम्यूनिटी किट है, इम्यूनिटी किट भी है, ठीक है। अगर हम जाएंगे तो यहाँ पे डाबर का इम्यूनिटी किट भी आ चुका है मार्केट में। देखिए यहाँ पे डाबर का इम्यूनिटी किट भी आ चुका है, यहाँ पे डाबर का यहाँ पे ग्लूकोन डी भी है, हाजमोला भी है, यहाँ पे बहुत सारा प्रोडक्ट है डाबर का, ठीक है। तो इस हिसाब से अगर हम यहाँ पे जाके देखते हैं, यहाँ पे काफ़ी सारा प्रोडक्ट है डाबर का। तो इसमें अगर हम देखेंगे यहाँ पे डाबर का हाजमोला है, पुदीनरा, पुदीनरा है, यहाँ पे डाबर गुलवरी है, फेम है, रियल है, यहाँ पे बहुत सारा प्रोडक्ट है, ठीक है ना। तो आप जाएंगे तो एक बार ज़रूर मैं आपको एनकरेज करूंगा, आप एक बार यहाँ पे वेबसाइट पे विजिट कीजिए, काफ़ी सारा प्रोडक्ट आप देख सकते हैं। आप अपना घर में यूज करते होंगे लेकिन आपको आपने नहीं नोट किया होगा कि ये डाबर का प्रोडक्ट है। देखिए जैसे कि ओडोनिल है, ओडोमस है, यहाँ पे हेल्थ जूस भी आता है, यहाँ पे बेबी केयर का ये भी आता है, कॉफ एंड कोल्ड का ये भी आता है। यहाँ पे आप जाएंगे देखेंगे तो यहाँ पे टूथपेस्ट है, हम्म, तो यहाँ पे काफ़ी सारा प्रोडक्ट है। आपको मैं इनकरेज करूंगा एक बार ज़रूर आके डा-, डाबर का वेबसाइट ज़रूर विजिट कर लीजिए। उसके बाद में आप अगर अभी कहीं पे मॉल वगैरह में गए होंगे, काफ़ी सारा जगह में आपने देखा होगा न्यू यू के नाम पे अभी डाबर का एक यहाँ पे आउटलेट भी यहाँ पे इनका, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे आप अगर देखेंगे यहाँ पे न्यू यू के नाम पे आउटलेट जो ओपन है तो यहाँ पे लिखा हुआ है ये डाबर एंटरप्राइजेस है, इन्हीं का ही है, डाबर का ब्रांड का ही है। तो इसके अंदर आप जाएंगे तो डाबर का ही प्रोडक्ट वगैरह सब देखने को मिलेगा, जो कि आपको बाहर से पता नहीं चलेगा कि ये डाबर का ही है बोल के, लेकिन ये है डाबर का ही है, ठीक है। तो यहाँ पे बहुत डाइवर्सिफिकेशन अभी ये एफ एम सी जी का स्टॉक में है, तो मतलब डाबर का जो बिजनेस है बहुत बढ़िया सा कंपनी है, लार्ज कैप स्टॉक है। इसका अगर हम एनालिसिस करेंगे फ्रेंड्स, अभी देखिए 1 लाख करोड़ का मार्केट कैप है, 1,02,000 करोड़ का मार्केट कैप है। कंपनी का अगर पी देखेंगे 56 का पी है और आर ओ सी 27 का है, ऑलमोस्ट डेट फ्री कंपनी है, 0.10% का डेट है, प्रमोटर प्लेज भी जीरो है, प्लेज बिल्कुल है ही नहीं। कंपनी का अगर ऑल टाइम हाई का बात करेंगे तो यहाँ पे 659 के पास में है। अभी अगर करंट मार्केट प्राइस देखेंगे 581 है, तो मतलब स्मॉल करेक्शन है, इतना बड़ा करेक्शन तो इस स्टॉक में नहीं हुआ है अभी तक। अगर इस हिसाब से हम देखेंगे 200 डे का मूविंग एवरेज के पास में भी आ चुका है स्टॉक। लेकिन अगर हम सेल्स की बात करेंगे, लास्ट सितंबर में 2516 करोड़ का सेल्स था। अभी अगर देखेंगे सितंबर में तो यहाँ पे two thousand eighteen, two thousand eight hundred eighteen crore का सेल्स हुआ है। इस हिसाब से अगर हम प्रॉफिट देखेंगे, लास्ट सितंबर में 482 करोड़ का यहाँ पे प्रॉफिट था। अभी सितंबर 2021 को यहाँ पे 504 करोड़ का यहाँ पे प्रॉफिट आया। तो प्रॉफिट में थोड़ा सा जंप है, इतना ज़्यादा तो प्रॉफिट इतना ज़्यादा ग्रो नहीं हुआ है, लेकिन कंपनी में अगर देखेंगे तो सेल्स में भी बढ़िया सा ग्रोइंग होते जा रहा है। अगर इसी हिसाब से लास्ट चार क्वार्टर का अगर हम प्रॉफिट देखेंगे, यहाँ पे ten thousand four hundred ninety five crore का यहाँ पे सेल्स हुआ है। अगर हम प्रॉफिट की बात करेंगे तो 1812 करोड़ का प्रॉफिट आया है, तो प्रॉफिटेबल कंपनी है। अगर हम देखेंगे तो हाईएस्ट प्रॉफिट भी आया है। तो यहाँ पे सेल्स की बात अगर करेंगे लास्ट चार क्वार्टर में हाईएस्ट सेल्स भी हुआ है। तो इस हिसाब से अगर हम रिजर्व एक बार जाके चेक करेंगे तो रिजर्व अगर हम देखते हैं 2010 को 848 करोड़ का रिजर्व था, अभी आके ये रिजर्व टेन टाइम्स हो चुका है। जो सितंबर 2021 को अगर हम रिजर्व देखते हैं यहाँ पे 7962 करोड़ का रिजर्व हो चुका है, बढ़िया सा रिजर्व हुआ है। अगर हम बोरोइंग की बात करेंगे थोड़ा सा ही बोरोइंग है, 800 करोड़ का बोरोइंग है। तो कंपनी में अगर हम इसी हिसाब से हम देखते हैं यहाँ पे प्रमोटर का होल्डिंग जाके देखते हैं, यहाँ पे प्रमोटर का एक बेहतरीन होल्डिंग है जो कि 67.36% का प्रमोटर के पास में होल्डिंग है। अगर हम एफआईआई के पास में बात करेंगे तो यहाँ पे 21% का होल्डिंग है एफआईआई के पास में, जो कि एफआईआई हमेशा यहाँ पे स्टेक इंक्रीज करते जा रहे हैं। आप अगर देखेंगे यहाँ पे नोटिस करेंगे यहाँ पे 18% था, उसके बाद में 18.5 हुआ, उसके बाद में 19.7 हुआ, उसके बाद में 20.59 हुआ, उसके बाद में 21.35% हुआ। यहाँ पे एफआईआई अपना स्टेक यहाँ पे इंक्रीज करते जा रहे हैं। अगर इसी हिसाब से हम देखेंगे डीआईआई के पास में 3.41% का स्टेक है। अगर पब्लिक के पास में अगर हम देखेंगे तो यहाँ पे 7.87% का ओनली एक छोटा सा पब्लिक के पास में बहुत कम स्टेक है, क्योंकि ऐसा कंपनी में हमें पब्लिक को रहना चाहिए, हमारा जो कैपिटल है प्रोटेक्ट रहेगा ऐसा कंपनी में, ठीक है। बल्कि ऐसा कंपनी में हमारा यहाँ पे पब्लिक का पार्टिसिपेशन बहुत कम है, जो कंपनी में पेनी स्टॉक है वहाँ पे ज़्यादा पार्टिसिपेशन है। लेकिन ऐसा स्टॉक अगर आपका पोर्टफोलियो में रहेगा ना तो आपको पोर्टफोलियो कभी मतलब इतना प्रॉब्लम नहीं है, बहुत बढ़िया स्ट्रांग पोर्टफोलियो आपका हो सकता है ऐसा स्टॉक को अगर आप अपना पोर्टफोलियो में रखेंगे तो। तो इस हिसाब से देखेंगे कौन सा लेवल पे आप एंट्री लेके चल सकते हैं। कंपनी तो फंडामेंटली बहुत स्ट्रांग है, हर एक पैटर्न से अगर देखेंगे फाइनेंशियल अगर स्टडी करेंगे तो यहाँ पे भी बहुत बढ़िया सा फाइनेंशियल है जो कि रिटर्न ऑन कैपिटल यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे 27 का रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड है। अगर हम डेट की बात करेंगे तो इतना डेट भी नहीं है, प्रमोटर प्लेस भी नहीं है, हर एक हर एक पैरामीटर में बहुत बढ़िया सा कंपनी है। तो ब्रांड वैल्यू भी बहुत अच्छा है। अगर इसी हिसाब से हम प्रमोटर का होल्डिंग देखेंगे, यहाँ पे प्रमोटर का होल्डिंग भी एक बेहतरीन होल्डिंग है। तो इस हिसाब से अगर हम चार्ट पैटर्न में जाके यहाँ पे एक बार रिटर्न देखते हैं, यहाँ पे टेन ईयर्स में ट्वेंटी परसेंट सी का रिटर्न दिया है फ्रेंड्स। अगर कोई भी साल आपने इन्वेस्टमेंट किया है, अगर एक साल पहले आपने इन्वेस्टमेंट अगर किए हैं तो सिक्सटीन परसेंटेज का रिटर्न आ रहा है। अगर थ्री इयर्स पहले आपने इन्वेस्टमेंट किए हैं वहाँ पे ट्वेल्व परसेंट सी का रिटर्न मिल रहा है। अगर फाइव इयर्स पहले आपने इन्वेस्टमेंट किए हैं यहाँ पे फिफ्टीन परसेंट सी का रिटर्न मिल रहा है। अगर टेन इयर्स पहले आपने इन्वेस्टमेंट इस स्टॉक में किए हैं यहाँ पे ट्वेंटी परसेंट का सी रिटर्न मिल रहा है। एक बहुत बेहतरीन रिटर्न मिल रहा है, एक बहुत बड़ा multibagger स्टॉक है फ्रेंड्स। अगर इसका हम वन मंथ का, अभी ये वन डे का चार्ट पैटर्न लगा हुआ है, अगर यहाँ पे वन मंथ का एक चार्ट पैटर्न लगाएंगे फ्रेंड्स, देखिए यहाँ पे किसी हिसाब से एक multibagger रिटर्न दिया है फ्रेंड्स। देखिए <clears throat> ये देखिए, ये स्टॉक में अगर आप देखेंगे आज को 10 साल पहले देखिए, यहाँ पे अगर हम जाते हैं तो यहाँ पे आज को 10 साल पहले 2011 में ये स्टॉक का प्राइस ओनली 94 का था। अभी देखिए, अभी 94 से आके यहाँ पे आपका 600 रुपीज हो चुका है, तो आपका 6 टाइम मल्टीप्लाई हो चुका है, आपका स्टॉक में इतना बड़ा ग्रोथ आ चुका है। और ये रिस्क फ्री इन्वेस्टमेंट है, क्योंकि एफएमसीजी का स्टॉक है, इतना ज़्यादा गिरता भी नहीं है, ये भी आपको मानना पड़ेगा। अगर हम देखेंगे यहाँ पे, यहाँ पे देखिए 2001 को यहाँ पे स्टॉक का प्राइस ओनली 10 रुपीज़ का था। आप सोचिए 2001 से लेके अभी तक वो 60 टाइम्स आपको रिटर्न दे चुका है, ठीक है। तो मतलब यहाँ पे अगर किसी ने 1 लाख रुपए इन्वेस्टमेंट किया होता, अभी उसका वेल्थ अभी 60 लाख हो चुका होता। तो उसके अलावा भी ये स्टॉक में काफ़ी सारा बोनस भी और स्प्लिट भी और डिविडेंड भी, बहुत सारा चीज़ है, ठीक है ना। ये चीज़ हमें बिल्कुल मानना ही पड़ेगा। स्टॉक में बहुत बढ़िया सा ग्रोथ है और बहुत बढ़िया स्टॉक भी है। अगर हम यहाँ पे देखेंगे स्टॉक का लेवल एक बार देखने की कोशिश ज़रूर करेंगे फ्रेंड्स। मैंने आपको पहले भी शायद ये लेवल बताया हुआ था, क्योंकि मार्क किया हुआ है, मैंने भी शायद खुद के लिए भी किया होगा। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे 200 डे मूविंग एवरेज के पास में भी आ चुका है स्टॉक। अगर हम बात करेंगे यहाँ पे ये जो ब्लैक कलर का लाइन है 200 डे का मूविंग एवरेज है फ्रेंड्स। देखिए यहाँ पे सिंपल मूविंग एवरेज है, मूविंग एवरेज है जो कि 200 का मूविंग एवरेज है। अगर हम रेड कलर की बात करेंगे यहाँ पे 100 डे का मूविंग एवरेज है। फ्रेंड्स अगर आपको मूविंग एवरेज सेट करना अगर सीखना है तो आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहाँ से जाके सीख सकते हैं। अदरवाइज वहाँ पे आके आप प्लेलिस्ट में विजिट कर लीजिए। प्लेलिस्ट में ये दोनों प्लेलिस्ट का वीडियो आप जरूर कल परसों जो 2 दिन की छुट्टी है, ये दोनों दिन में ये दोनों प्लेलिस्ट जरूर वीडियो देख लीजिए, आपको काफ़ी कुछ सीखने को मिलेगा। अगर आप न्यू Stock Market में है ना तो कोई कोर्स वगैरह अगर नहीं भी करे, ये वीडियो वगैरह अगर आप देखेंगे ना तो यहाँ पे ये प्लेलिस्ट का वीडियो है, यहाँ पे Zerodha बिगिनर का वीडियो है, यहाँ पे पोर्टफोलियो रिव्यू का वीडियो है। ये सारे वीडियो अगर आप देख के अगर नोट बना के चलेंगे ना, आपको बहुत बढ़िया सा नॉलेज मिल सकता है। आपको Stock Market में इतना ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होगा, कोई गलत स्टॉक में आप एंट्री ले ही नहीं सकते हैं, ठीक है। अभी देखिए, अभी 100 डे का मूविंग एवरेज के पास में, सॉरी 200 डे का मूविंग एवरेज के पास में ऑलरेडी सपोर्ट लेके स्टॉक ऑलरेडी रिवर्सल हो चुका है, ठीक है। यहाँ पे सपोर्ट लिया 200 डे का मूविंग एवरेज के पास में, जो कि 575 के पास में, उसके बाद में दो ग्रीन कैंडल बन चुका है, दो बुलिश कैंडल बन चुका है। इस हिसाब से अगर हम देखेंगे यहाँ पे आरएसआई की बात करेंगे फ्रेंड्स, आरएसआई आया था यहाँ पे 31 के पास में, ठीक है। एफएमसीजी का स्टॉक है, 31 के पास में आरएसआई आया था, बढ़िया है। तो इस हिसाब से अगर हम देखेंगे अभी का जो करंट आरएसआई चल रहा है यहाँ पे 36 पे चल रहा है, तो एक बढ़िया वैल्यूएशन पे स्टॉक अवेलेबल है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। हज़ार रुपये नीचे का स्टॉक है, ये भी आपको सोचना पड़ेगा, क्योंकि काफ़ी सारा स्टॉक है जो कि 1000 एबव का स्टॉक है, वो स्टॉक में आप सोचते हैं कि नहीं हाँ, 1000 के बिलो अगर स्टॉक रहेगा तो हमारे लिए अच्छा है, हम उसमें इन्वेस्टमेंट करके चल सकते हैं। तो ये आपके लिए ये एक बढ़िया सा स्टॉक है, आप एसआईपी मोड में इसमें एक एक क्वांटिटी भी लेके चल सकते हैं, ठीक है। जैसे कि हम अभी बात करेंगे हिंदुस्तान यूनिलीवर, वहाँ पे क्या है 2300 रुपीज़ का स्टॉक है, तो यहाँ पे आपको एक बिलो वन थाउजेंड के प्राइस में एक स्टॉक आ रहा है, सिक्स हंड्रेड रुपीज़ के प्राइस में एक स्टॉक आ रहा है, ठीक है। आप थोड़ा सा देख लीजिए, अगर आपको छोटा सा इन्वेस्टमेंट करना है तो यहाँ पे दो स्टॉक लेके लेके रख लीजिए। अगर आप सोचते हैं कि हर महीने में आप वन थाउजेंड रुपीज़ का एस I P करेंगे तो ये स्टॉक में अभी इन्वेस्टमेंट करके चल सकते हैं। तो आपका दो स्टॉक लेंगे तो आपका अराउंड यहाँ पे ट्वेल्व हंड्रेड का प्राइस पे आ जाएगा, ठीक है, ट्वेल्व हंड्रेड बिलो में भी आ जाएगा, ठीक है। तो आप देख लीजिए, उस हिसाब से अपना इन्वेस्टमेंट यहाँ पे स्टार्ट कर सकते हैं। बहुत बढ़िया ऐसा स्टॉक है, अगर आप बिगनर हैं तो ये आप ये स्टॉक में इन्वेस्टमेंट कर लीजिए, <clears throat> ठीक है। बढ़िया सा स्टॉक है, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, मैं आपको ये चीज़ का गारंटी देता हूँ, ठीक है। अगर अकाउंट नहीं है तो अकाउंट यहाँ पे डिस्क्रिप्शन में भी जाके ओपन कर सकते हैं, नहीं तो आप डायरेक्टली ZERODHA का वेबसाइट में भी जाके ओपन कर सकते हैं। लेकिन जो भी आपको ब्रांड अच्छा लगता है, ZERODHA हो चाहे किसी भी कंपनी में आप एंटर कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन इन्वेस्टमेंट फ्रेंड्स आपको जरूर होना चाहिए। इन्वेस्टमेंट का पावर क्या है, अभी अगर स्टार्ट स्टार्ट करेंगे ना आपको आपको पता चलेगा फ्यूचर में बहुत बड़ा वेल्थ बनता है फ्रेंड्स। अगर आप, आप अगर ऐसे ही ये चीज़ को कैजुअल लेकर अगर आपने एफडी में पैसा रख दिया ना तो फिर आपका वैल्यू नहीं है वहाँ पे, पैसे की इतना ग्रोथ नहीं होता है। आपको Stock Market में ये सारे बढ़िया बढ़िया कंपनी में इन्वेस्टमेंट करेंगे ना, एक बढ़िया सा वेल्थ बनता है फ्रेंड्स। आप जब स्टार्टिंग में दो तीन साल तक इन्वेस्टमेंट करते जाएंगे ना, आपका पोर्टफोलियो जब तीन साल में डबल हो जाएगा उस टाइम पे आपको पता चलेगा कि कितना बड़ा ग्रोथ है Stock Market में, ये अच्छा अच्छा कंपनी में इन्वेस्टमेंट करके, ठीक है। यहाँ पे इस लेवल पे फ्रेंड्स आप जरूर एंटर ले लीजिए, जो कि अभी करंट मार्केट प्राइस चल रहा है फाइव एटी के पास में एंट्री ले लीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। लॉन्ग टर्म में एक बढ़िया सा वेल्थ बन सकता है। लेकिन अगर आपको रिस्क फ्री इन्वेस्टमेंट करके अगर swing trade में एक बढ़िया सा गेन लेना चाहते हैं फ्रेंड्स, ये लेवल तक आप टारगेट लेके चल सकते हैं, जो कि इजीली आपको मिल सकता है और रिस्क फ्री है। ये जो चीज़ है ना, ये रिस्क फ्री है, ये swing trade में बहुत इसमें रिस्क नहीं है। देखिए आपको कितना परसेंटेज का गेन है, यहाँ पे ट्वेल्व परसेंटेज का गेन है, ठीक है। ये आपको सिक्स मंथ्स में इजीली अचीव हो सकता है, ठीक है। अगर सिक्स मंथ्स में ट्वेल्व परसेंट का गेन अचीव हो गया आपका, वन ईयर में आपको ट्वेंटी फाइव परसेंटेज का गेन मिल सकता है, ठीक है। तो इस हिसाब से खुद का भी एनालिसिस जरूर कर लीजिए, ऐसा भी हो सकता है ये स्टॉक में अच्छा सा गेन भी, ये जो गेन मैं बोल रहा हूँ सिक्स मंथ्स, ऐसा भी हो सकता है ये थ्री मंथ्स में आपका गेन अचीव हो जाएगा, ठीक है। लेकिन खुद का कोई भी बाय कर रहे हैं स्टॉक में, अगर थोड़ा सा करेक्शन आता है उस टाइम पे आपको कभी भी डरना नहीं है। उस टाइम पे अगर आपके पास में रिजर्व मनी है तो आप थोड़ा सा इन्वेस्टमेंट और बढ़ा सकते हैं, लेकिन आपको घबरा के आपको स्टॉक को सेल नहीं करना है। अगर आप Stock Market में ऐसे ही सेल करेंगे लॉस में ना कोई भी स्टॉक, तो आप Stock Market में बहुत जल्दी निकल जाएंगे। मैं नहीं चाहता हूँ कि Stock Market से आप निकल जाएं, ठीक है। Stock Market में बहुत बढ़िया सा वेल्थ बनता है, तो आप जरूर इंतजार कीजिए और बहुत बढ़िया सा वेल्थ बनेगा फ्रेंड्स, ठीक है। अगर आप swing trade की बात करेंगे, swing trade के लिए काफ़ी सारा स्टॉक है, आप जरूर विजिट कर सकते हैं। इस swing trade वाला फोल्डर में काफ़ी सारा स्टॉक है, नोट बना लीजिए। जहाँ पे टारगेट अचीव नहीं हुआ है वो स्टॉक को अभी भी आप कंसिडर कर सकते हैं फ्रेंड्स, ठीक है। वीडियो में अभी तक बने रहने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। अगर चैनल पे नया है चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, उसके साथ में वीडियो को जरूर आपके फ्रेंड्स के साथ में शेयर कीजिए ताकि वो भी Stock Market में इन्वेस्टमेंट करके एक बढ़िया सा वेल्थ बना सकते हैं friends. Thank you very much friends for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।